Good morning my dear student. In previous classes we learn about history of computer. History of computer में what is abacus, what is Napier's bone, what is Pascaline, what is Leibniz calculator, ये सब हम लोग पढ़ लिए थे। आज हम लोग पढ़ेंगे कि डिफरेंस इंजन क्या होता है। Difference engine was designed by Charles Babbage in nineteen century. उन्नीसवीं शताब्दी में डिफरेंस इंजन का डेवलपमेंट कौन किया था? तो चार्ल्स बैबेज ने चार्ल्स बैबेज ने किया था। It was intend to automatically calculate mathematical table. ये क्या था? तो ये मैथमेटिकल टेबल जो होता है, जैसे कि पहाड़ा हो गया दो का तीन का, तो ये उसको ऑटोमेटिकली कैलकुलेट करता था। It has five theme such as input, output, store, mill and control. इसमें पांच थीम हुआ करते थे। क्या क्या हुआ करते थे? तो एक तो इनपुट हुआ करता था, इनपुट देना होता था, वो आउटपुट देता था, फिर वो स्टोर करता था, मिल एंड कंट्रोल, कंट्रोल करता था और मिल करता था। For this invention he is known as father of computer. इसी इन्वेंशन की वजह से चार्ल्स बैबेज को हम लोग किस नाम से जानते हैं? फादर ऑफ कंप्यूटर के नाम से। उन्होंने ही फादर ऑफ कंप्यूटर क्यों उनको बोला जाता है? क्योंकि उन्होंने डिफरेंस इंजन बनाया था जो ऑटोमेटिक ऑटोमेटिक जो मैथमेटिकल टेबल होता है उसको ऑटोमेटिकली कैलकुलेट कर देता है। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद क्या आया? डिफरेंस इंजन के बाद आया mark one. Mark one was invented by automatic digital computer used for numeric calculation. Mark one क्या था? ये भी एक ऑटोमेटिक डिजिटल कंप्यूटर था। ऑटोमेटिक डिजिटल कंप्यूटर क्या कौन था? तो मार्क वन था। और ये क्या करता था? ये न्यूमेरिक कैलकुलेशन को ऑटोमेटिकली कैलकुलेट करता था। It means numerical calculation का मतलब हो गया कि जोड़ घटाव गुणा भागा टेबल हो गया, स्क्वायर रूट हो गया, जितने भी मैथ्स में न्यूमेरिकल कैलकुलेशन होते हैं उसको हम लोग न्यूमेरिकल ही कैलकुलेशन कहते हैं। It was capable to perform three calculation in a second. ये क्या, ये किस चीज़ में कैपेबल था कि ये एक साथ तीन कैलकुलेशन को एक सेकेंड में परफॉर्म कर सकता था, जैसे डिवाइड, मल्टीप्लिकेशन एंड सब्ट्रैक्शन। ये तीन तीन मान लो ये कैलकुलेशन इसको एक ही सेकेंड में ये सॉल्व कर देता था मार्क वन। इसके बाद क्या आया? इनियैक आया। ENIAC was designed by John Mauchly and J Presper Eckert in 1945। ENIAC का इन्वेंशन कौन किया था? तो जॉन मैक्यू मैच्यूले किए थे और जे प्रिस्पर इकार्ट ने 1945 में इसका इन्वेंशन किया था इस कंप्यूटर का। ये देखो, ये है ENIAC. It was the world's first general purpose electronic digital computer. ये क्या था? ये first general purpose electronic digital computer था विश्व में। पूरे विश्व में सबसे पहले जो electronic digital computer general purpose के लिए जो यूज़ किया जाता है कंप्यूटर, जैसे रोज़गार के दिनचर्या में जो कंप्यूटर यूज होता है, ये इनिवैक वो इनिवैक क्या था? तो first general purpose electronic digital computer था, जो हमारे जैसे अभी हम लोग कंप्यूटर का डेली यूज़ करते हैं ना, उस टाइप का कंप्यूटर पहले इनिवैक इनियैक हुआ करता था। और ये इनियैक देखो ये कितना बड़ा हुआ करता था। इसके बाद क्या आया? इडीवैक आया। EDVAC was invented by J. Presper Eckert and John Mauchly, which was a program storing machine unlike the ENIAC in 1949. ENIAC की तरह ही कौन इडीवैक भी था और इसका इन्वेंशन कौन किए थे? J Presper Eckert and John Mauchly. इसमें बस ये इनियैक की तरह ही था, बट इसमें डिफरेंस क्या था कि ये प्रोग्रामिंग ये प्रोग्राम स्टोरिंग मशीन था। इसमें हम लोग को ये प्रोग्राम को स्टोर करके रख सकते थे, बस इसमें इनियैक से थोड़ा सा यही ये डिफ़र करता था। आगे बढ़ते हैं, आगे क्या आया था? आगे आया था यूनियैक। यूनियैक मतलब universal automatic computer. UNIVAC one was the first commercial computer produced for doing fast calculation of large number of simple arithmetic and data transfer. UNIVAC जो था ये फर्स्ट कमर्शियल कंप्यूटर था। कमर्शियल का मतलब कि बैंकिंग क्षेत्र में काम करने वाला जो कंप्यूटर होता है, ये फर्स्ट कंप्यूटर था। कौन कौन सा? तो इनी यूनिवैक वन। ये क्या करता था? बहुत ही फास्ट कैलकुलेशन करता था। किसका कैलकुलेशन करता था? तो कितने भी बड़े नंबर इसको दे दीजिए और of large number of simple arithmetic and data transfer. ये किसका कैलकुलेशन करता था? तो बहुत बड़े नंबर का भी ये कैलकुलेशन करके देख सकता था। जो उसको आप डेटा प्रोवाइड कीजिएगा, डेटा जो उसको ट्रांसफ़र कीजिएगा, वो उसका कैलकुलेशन करके आपको दे देता था। It was also capable to handle both the number and text data. ये कंप्यूटर जो था तो ये टेक्स्ट डेटा को भी हैंडल कर सकता था और नंबर्स को भी। टेक्स्ट का मतलब हो गया ए बी सी डी और नंबर्स का मतलब हो गया वन टू थ्री। ये दोनों डेटा को ये हैंडल कर सकता था। कौन? तो यूनियैक वन। ये फुल फॉर्म है तीनों, ये आप लोग याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है।
आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद क्या आता है तो modern computer. Changes have occurred in the computer on the basis of technical development. जैसे जैसे टेक्निक टेक्नोलॉजी बढ़ती गई वैसे वैसे हमारे कंप्यूटर में भी चेंजेस आते गए और हमारा कंप्यूटर धीरे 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 चेंज होता गया। Changes made them faster, smaller, cheaper, efficient and reliable. जैसे जैसे मतलब चेंजेस बढ़ते गए हमारा कंप्यूटर वैसे वैसे छोटा होते गया और ज़्यादा फास्ट काम करने वाला हो गया, ज़्यादा इफ़िशियंट हो गया, ज़्यादा रिलायबल हो गया, कम पैसे में ख़रीदने वाला हो गया। These are now called personal computer, जिसे आजकल हम लोग किस क्या कहते हैं, पर्सनल कंप्यूटर कहते हैं। सब मॉडर्न कंप्यूटर्स और मॉडर्न कंप्यूटर्स के कौन कौन से एग्जांपल, तो डेस्कटॉप कंप्यूटर जो आपके स्कूल में रखे होते हैं ना, वो डेस्कटॉप कंप्यूटर हो गया। लैपटॉप कंप्यूटर, लैपटॉप आप लोग अपने अपने घर पे देखे होंगे। और hand held computer, hand held मतलब आप अपने हाथ पे जो रख के कंप्यूटर का यूज़ करते हैं, जिसे हम लोग पाम टॉप कहते हैं, वो हो गया हमारा hand held computer. Types of computer, computer कितने प्रकार के होते हैं। Varieties of computer can be classified on the basis of their speed, size and storage capacity. जो हमारा कंप्यूटर है वो कौन से बेसिस पे डिवाइड होता है, तो स्पीड यानी कि गति, उसके साइज़ और उसके स्टोरेज कैपेसिटी पे डिवाइड होता है। आगे बढ़ते हैं। आगे है माइक्रो कंप्यूटर, मिनी कंप्यूटर, ये सब हमारे और main frame computer, super computer, ये हमारे टाइप्स ऑफ कंप्यूटर है। इसके बारे में हम लोग कल पढ़ेंगे। आज के लिए सिर्फ इतना ही। आप लोग होमवर्क में इसको याद कर लीजिएगा, इस फुल फॉर्म को तीनों। Okay my dear student, thank you.